तो दोस्तों अगर आप एक टीचर हैं, आप भी ऑनलाइन पढ़ाते हैं, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप वन लाइनर जीके पढ़ाने के लिए पीपीटी कैसे बना सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो दोस्तों इस वीडियो पर लास्ट तक बने रहिए, देखते रहिए और सीखते रहिए। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel Creator Classroom। तो चलिए शुरू करते हैं। अब दोस्तों मैं क्या करूँगा, स्लाइड मास्टर में जाऊँगा और देन दोस्तों मैं यहाँ से कर दूँगा क्लोज मास्टर व्यू। तो दोस्तों इस तरह से ये हमारा जो है टेम्पलेट बन जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों मैंने पूरी वीडियो में ये सारी चीज़ें बता दिया है कि आप टेम्पलेट कैसे बना सकते हैं। अगर आप इसे खुद से बनाना चाहते हैं तो दोस्तों आप पूरी वीडियो को ध्यान से देखिए और उसके बाद दोस्तों आप इसे बनाने का प्रयास कीजिए, तो दोस्तों आपसे जो है अच्छे से बन जाएगा। अगर आप इसे नहीं बना सकते हैं, अगर आपके पास समय का अभाव है, आपके पास इतना टाइम नहीं है कि पूरी वीडियो को देखें फिर चीज़ों को समझें और इसे बनाएं, अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते हैं तो दोस्तों मैंने इस टेम्पलेट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो दोस्तों आप लिंक पे क्लिक करके इस पावर पॉइंट टेम्पलेट को डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों जब ये टेम्पलेट डाउनलोड हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले तो इस टेम्पलेट को अपने लैपटॉप या पीसी में ओपन करना है और देन दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से रीसेट कर लेना है। तो ये कुछ इस तरह से आपको बना बनाया हुआ मिल जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में M S PowerPoint application open कर लेना है। ठीक है, तो मैं ओपन कर लेता हूँ और उसके बाद दोस्तों यहाँ से ब्लैंक प्रेजेंटेशन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, स्लाइड मास्टर में जा कर के चीज़ों को डिजाइन करेंगे। ठीक है, अब स्लाइड मास्टर में क्यों डिजाइन करना है, क्योंकि दोस्तों मैं नहीं चाहता हूँ कि बार-बार हमें जो है ये मेहनत करना पड़े, इसलिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, स्लाइड मास्टर में जाएंगे और एक बार जो है टेम्पलेट बना लेंगे और उसके बाद दोस्तों उसी चीज़ को हम लोग क्या करेंगे, बार-बार यूज करके अपना वीडियो बना लिया करेंगे। ठीक है, तो दोस्तों उसके लिए हमें क्या करना होगा, व्यू टैब पे क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों स्लाइड मास्टर में आ जाना है। देन दोस्तों इस स्लाइड को छोड़ करके, ठीक है, ये बड़ी वाली स्लाइड जो कि मास्टर स्लाइड है, जो कि ऑफिस थीम स्लाइड है, इसे छोड़ देना है और इसे छोड़ देना है। बाकी सभी स्लाइड को दोस्तों आपको क्या करना है, डिलीट कर लेना है। ठीक है, डिलीट बटन से डिलीट कर लेना है। तो हमारे पास ये दोनों चीज़ें बच जाती है। उसके बाद दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, ऊपर वाली स्लाइड में जाएंगे, यानी कि थीम स्लाइड में जाएंगे और देन दोस्तों यहाँ क्लिक करेंगे, कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करेंगे, डिलीट बटन से डिलीट कर देंगे। ठीक है, इतना होने के बाद अब हमें क्या करना है, इस पेज में हमें थीम डिजाइन करना है। ठीक है, यानी कि बैकग्राउंड डिजाइन करना है। कैसे करेंगे, कैसे होगा आइए जानते हैं। तो दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, थीम डिजाइन करने के लिए होम टैब के ऊपर क्लिक करेंगे और देन दोस्तों यहाँ पे ये जो आपको शेप दिखते हैं इन सभी शेप को यूज करके दोस्तों यहाँ पे हम चीज़ों को डिजाइन करेंगे। तो यहाँ से मैं क्लिक करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आपको होम टैब में जब जाएंगे तो यहाँ पे आपको ये ऑटो शेप गैलरी मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ड्रॉप डाउन पे क्लिक करना है। देन दोस्तों यहाँ आपको एक जो है इस तरह का शेप मिलेगा हाफ फ्रेम नाम से, ठीक है। हाफ फ्रेम नाम से आपको ये जो है शेप मिल जाएगा, आप इसे सेलेक्ट करेंगे और देन दोस्तों आप क्या करेंगे, शिफ्ट की को प्रेस करेंगे और देन दोस्तों आप इस तरह से हाफ फ्रेम यहाँ पे ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। कुछ इस तरह से हो जाएगा। देन दोस्तों यहाँ पे आपको दो येलो डॉट दिख रहे हैं, तो हमें क्या करना, पहला जो येलो डॉट है इसे पकड़ना है और इसे दोस्तों इस तरफ सरका लेना है। तो इस तरफ वाला ये जो हमारा पट्टी है ये पतला हो जाएगा। फिर दोस्तों इस डॉट को, ये जो हमारा येलो डॉट है इस डॉट को पकड़ के जब हम ऊपर सरकाएंगे तो हमारा जो है ऊपर वाला पट्टी छोटा होगा, पतला होगा, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों हमें क्या करना है, दोनों को जो है बिल्कुल बराबर कर लेना है, ठीक है। अपने हिसाब से दोनों को बराबर कर लेना है और देन दोस्तों हम लोग साइड में क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये चीज़ें हमारा डिजाइन हो जाएगा। और उसके बाद दोस्तों इसे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे कॉर्नर में ला करके इसे रख लेंगे कुछ इस तरह से। फिर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे, कंट्रोल डी से इसका डुप्लीकेट बनाएंगे और देन दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, ये जो हमारा डॉट है, ठीक है, राइट साइड वाला ये जो डॉट है इसे पकड़ेंगे और इसे दोस्तों थोड़ा सा खींच देंगे तो ये थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। और देन दोस्तों हम लोग इसके ऊपर इसे रख देंगे कुछ इस तरह से और उसके बाद दोस्तों इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और सेंड टू बैक कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये हमारा इधर जो है थोड़ा सा बड़ा हो गया है। फिर इस पर क्लिक करेंगे, अब इधर भी थोड़ा सा बड़ा करना है तो दोस्तों इस डॉट को पकड़ के थोड़ा सा इधर खींच देंगे तो दोस्तों ये भी बड़ा हो जाएगा कुछ इस तरह से, ठीक है। अब यहाँ पे ये भी बड़ा हो रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों हमें क्या करना है, येलो डॉट पकड़ के थोड़ा सा इस तरफ कर देंगे तो ये हमारा इसके अंदर आ जाएगा। और फिर दोस्तों इस डॉट को पकड़ के थोड़ा सा इस तरफ कर देंगे तो इसके नीचे ये हमारा आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आपको ये चीज़ें बना लेनी है, ठीक है। देन दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, इसमें कलर फिल कर लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये जो हमारा नीचे वाला शेप है इसे सेलेक्ट करेंगे, शेप फिल में जाएंगे, ठीक है। शेप फॉर्मेट टैब में रहते हुए शेप फिल में जाएंगे और इसमें दोस्तों ये वाला कलर फिल करवा देंगे। शेप आउटलाइन में जाएंगे, नो आउटलाइन कर देंगे, ओके। उसके बाद दोस्तों ये जो हमारा शेप है इसे सेलेक्ट करेंगे, सेव फिल में जाएंगे, ठीक है, सेव फॉर्मेट में रहते हुए सेव फिल में जाएंगे और इसमें दोस्तों मैं यहाँ से ब्लू कलर फिल कर देता हूँ कुछ इस तरह से। आपको जैसा पसंद हो वैसा आप कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं ब्लू कलर फिल कर देता हूँ, शेप आउटलाइन में जाकर के नो आउटलाइन कर दूंगा, ठीक है। तो ये चीज़ें दोस्तों आपको जो है अच्छे से डिजाइन करना होगा, यानी कि ये जो है बिल्कुल बराबर डिजाइन होने चाहिए। इतना होने के बाद अब हमें क्या करना है, स्लाइड को थोड़ा सा जूम आउट कर लेना है कुछ इस तरह से। और देन दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इन दोनों शेप को एक साथ सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल जी से इसका ग्रुप बना लेंगे और देन दोस्तों कंट्रोल डी से इसका डुप्लीकेट बनाएंगे तो ये कुछ इस तरह से हो जाएगा। और उसके बाद शेप फॉर्मेट में जाएंगे और यहाँ पे दोस्तों रोटेशन वाला ऑप्शन मिल जाएगा, तो यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ से दोस्तों इस तरफ इसे रोटेट करवा लेंगे और इसको दोस्तों इस कॉर्नर में ले जा करके रख लेंगे कुछ इस तरह से। ये चीज़ें हो गई। उसके बाद दोस्तों अब हमें क्या करना है, इस शेप को सेलेक्ट करना है और देन दोस्तों कीबोर्ड पर कंट्रोल डी प्रेस करेंगे तो इसका डुप्लीकेट बन जाएगा। देन दोस्तों यहाँ पे, अ, शेप फॉर्मेट में रहते हुए रोटेशन वाले ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों वर्टिकल रोटेट कर देंगे तो इस तरफ ये वर्टिकल रोटेट हो जाएगा। और देन दोस्तों इसे क्या करना है, इस कॉर्नर में इसे ले जा करके रख देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों इस पे क्लिक करेंगे, कंट्रोल डी से इसका डुप्लीकेट बनाएंगे और उसके बाद दोस्तों इसे यहाँ रख लेंगे। उसके बाद दोस्तों सेव फॉर्मेट में रहते हुए रोटेशन वाले ऑप्शन में जाएंगे और इसको दोस्तों फ्लिप वर्टिकल कर देंगे तो ये इस तरह से हो जाएगा। और देन दोस्तों इसे पकड़ के यहाँ पे इस तरह से रख देना है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये हमारा जो है डिजाइन बन जाएगा। और उसके बाद दोस्तों अब हमें क्या करना है, होम टैब में जाना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ से रेक्टेंगल शेप सेलेक्ट करना है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों इसके ऊपर जो है एक रेक्टेंगल शेप ड्रॉ कर लेना है कुछ इस तरह से, ठीक है। यहीं तक करना है, जैसा आप देख पा रहे हैं कुछ इसी तरह से कर लेना है। और देन दोस्तों शेप फिल में जाएंगे, शेप फिल में जाने के बाद नो फिल कर देंगे तो ये हमारा सिर्फ जो है बॉर्डर बच जाएगा। देन दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, शेप आउटलाइन में जाएंगे और ये जो कलर हमने फिल करवाया है सेम यही कलर दोस्तों इसमें हम लोग फिल करवा देंगे कुछ इस तरह से, या तो आप इसमें येलो कलर भी फिल कर सकते हैं कुछ इस तरह से। और देन दोस्तों शेप आउटलाइन में जाएंगे, विद में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों आप इसका विद थोड़ा सा बढ़ा देंगे। यहाँ पे दोस्तों मैं थ्री पॉइंट रख रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरह से कर लेंगे तो ये डिजाइन दोस्तों हमें मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आपका ये जो है थीम डिजाइन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगर आप इसका बैकग्राउंड कलर कुछ और रखना चाहते हैं तो दोस्तों इसका बैकग्राउंड कलर चेंज कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, ये जो हमारा बैकग्राउंड है इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे, फॉर्मेट बैकग्राउंड में जाएंगे और देन दोस्तों सॉलिड फिल में रहते हुए यहाँ से कलर ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों हल्का नीला कलर इसमें फिल करवा देंगे, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह से हो जाएगा। अगर आपको ये अच्छा नहीं लग रहा है तो आप इधर से जो है कोई नीला कलर फिल करवा देंगे तो ये कुछ इस तरह से आपका डिजाइन हो जाएगा। बिल्कुल हल्का नीला कलर मैं इसे कर दूंगा और इसे कट कर दूंगा, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये हमारा डिजाइन बन जाएगा। ओके, अब हमें क्या करना है, इसमें अपना लोगो लगा देना है। अगर आप यहाँ लोगो लगाना चाहते हैं तो लोगो लगा सकते हैं। होम टैब में जाएंगे और यहाँ पे दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, कुछ इस तरह का एक रेक्टेंगल शेप सेलेक्ट करेंगे। इसका नाम है राउंडेड रेक्टेंगल, इसे सेलेक्ट करेंगे और देन दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरह से इसे ड्रॉ कर देंगे। देन दोस्तों आपको क्या करना है, ये जो येलो डॉट है इसे पकड़ के कुछ इस तरह से आपको कर लेना है, ठीक है। आपको इससे जितना राउंड रखना है, जैसा करना है, आप अपने हिसाब से इसे कर सकते हैं, ठीक है। या तो दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, मान लीजिए कि ये आपको अच्छा नहीं लग रहा है, यहाँ पे अगर हम इसे रखते हैं तो ये अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा है तो दोस्तों आप क्या करेंगे, मान लीजिए कि ये आपने ड्रॉ कर दिया और ये आपको अच्छा नहीं लग रहा है तो दोस्तों आप इसे डिलीट करके कोई दूसरा शेप जो है ड्रॉ कर सकते हैं। या तो दोस्तों अगर आपको इसी शेप को किसी दूसरे तरह के शेप में बदलना है तो दोस्तों उसके लिए आपको क्या करना होगा, इस शेप को आपको पहले सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। पहले इस शेप को सेलेक्ट करेंगे, शेप फॉर्मेट में जाएंगे और यहाँ पे दोस्तों आपको एडिट शेप का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसमें आ जाना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा चेंज शेप, तो दोस्तों चेंज शेप में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों आप जो है इस शेप को चेंज कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों मैं ये वाला शेप रखना चाहूँगा कुछ इस तरह से, तो मैं इसे कुछ इस तरह से ले लूँगा। और उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, आ, ये जो नीचे वाला डॉट है, ठीक है, ये जो येलो डॉट है नीचे वाला, इसे पकड़ के इस तरफ सरका देंगे तो ये हमारा कुछ इस तरह से हो जाएगा। और इसको दोस्तों हम लोग थोड़ा सा राइट साइड कर देंगे तो ये कुछ इस तरह से हो जाएगा। और देन दोस्तों अलाइन में जाएंगे और यहाँ से कर देंगे सेंटर, ठीक है। और देन दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, शेप फिल में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों आप इसमें जो भी कलर फिल करवाना चाहें वो कलर आप इसमें फिल करवा देंगे। शेप आउटलाइन में जाएंगे और नो आउटलाइन कर देंगे, ठीक है। और इसे दोस्तों हम लोग थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है, कुछ इस तरह से कर लेते हैं। और देन दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, कंट्रोल डी से इसका एक डुप्लीकेट बना लेंगे और उसके बाद दोस्तों इसे थोड़ा सा नीचे रख लेंगे। और देन दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, शिफ्ट की को प्रेस करके इसकी साइज को थोड़ा सा छोटा कर लेंगे और देन दोस्तों इसके ऊपर रख लेंगे। और उसके बाद दोस्तों शेप फिल में जाएंगे और नो फिल कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों शेप आउटलाइन में जाएंगे और इसका कलर दोस्तों कोई दूसरा रख लेंगे। और उसके बाद दोस्तों इसे थोड़ा थोड़ा हम लोग बढ़ा लेते हैं, कुछ इस तरह से हो जाएगा। ये देखिए इसे हमने बढ़ा लिया और इसको भी दोस्तों थोड़ा सा इधर से छोटा कर लेंगे तो ये हमारा हो जाएगा। और देन दोस्तों इन दोनों शेप को एक साथ सेलेक्ट करेंगे, शेप फॉर्मेट में रहते हुए अलाइन में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों सेंटर कर देंगे, अलाइन में जाएंगे, यहाँ से मिडिल कर देंगे। तो इस तरह से दोस्तों ये डिजाइन हमें मिल जाएगा। और उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, इस शेप को यानी कि ये जो हमारा बॉर्डर है इसे सेलेक्ट करना है, शेप आउटलाइन में जाना है, विद में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों थ्री पी टी इसका विद रख लेंगे, कुछ इस तरह से हो जाएगा।
और देन दोस्तों शेप आउटलाइन में जाएंगे और डैशेस में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों कुछ इस तरह से डॉट डॉट ये वाला डैशेस इसमें अप्लाई कर देंगे। अगर आपको लगता है कि ये जो है बहुत ज़्यादा थिक हो गया है, बहुत बड़ा, मतलब ये बहुत ज़्यादा मोटा लग रहा है देखने में, तो शेप आउटलाइन में जाएंगे, विद में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों आप इसकी थिकनेस को कम कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये चीज़ें हमारा बन जाएगा। उसके बाद दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे डिजाइन करने के लिए मैं जो भी चीज़ें ले रहा हूँ वो सारी चीज़ें दोस्तों मैं यहीं से ले रहा हूँ। जैसे कि यहाँ पे मुझे कुछ लिखना है तो दोस्तों यहाँ से मैं टेक्स्ट बॉक्स लूँगा और यहाँ पे मैं इसे ड्रॉ कर दूंगा और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं लिख दूंगा और उसके बाद दोस्तों आप इसका फॉन्ट साइज़ थोड़ा सा बढ़ा लेंगे और यहाँ से दोस्तों इसे मिडिल कर लेंगे और देन दोस्तों आपको क्या करना है, इसे यहाँ पे रख लेना है कुछ इस तरह से, ठीक है। और इसे बोल्ड करना है तो आप इसे बोल्ड कर सकते हैं और उसके बाद दोस्तों आप इसका कलर चेंज करना चाहें तो आप इस तरह से इसका कलर चेंज कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों मैं इसका कलर जो है ब्लू ही रखूँगा, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये जो हमारा थीम डिजाइन हो जाएगा, ठीक है। थीम डिजाइन होने के बाद अब हम लोग क्या करेंगे, अगर इसमें हमें लोगो लगाना है तो हम लोगो लगा सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों अगर आपको youtube का subscribe button, like button, comment button, वो सारी चीज़ें आपको लगाना है तो वो सारी चीज़ें दोस्तों आप यहाँ पे लगा सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आपका ये जो है थीम डिजाइन हो जाएगा। थीम डिजाइन होने के बाद अब आपको क्या करना है, नीचे वाली स्लाइड में आ जाना है, ठीक है। और देन दोस्तों यहाँ पे जो भी टेक्स्ट बॉक्स है, जो भी चीज़ें हैं, हम लोग क्या करेंगे, एक साथ सभी चीज़ को सेलेक्ट करेंगे और डिलीट बटन से डिलीट कर देंगे। अच्छा देखिए यहाँ पे जो भी टेक्स्ट बॉक्स था वो सारी चीज़ें डिलीट हो गया, बट ये सारी चीज़ें हमारा जो है डिलीट नहीं हो रहा है। ये क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि दोस्तों ये जो चीज़ें हैं ये हमने इस स्लाइड में डिजाइन किया है, इसलिए अगर इसे हमें चेंज करना होगा, एडिट करना होगा या डिलीट करना होगा तो हमें इसी स्लाइड में आकर के ये चीज़ें हमें डिलीट करनी पड़ेगी। अदरवाइज दोस्तों अगर हम दूसरे स्लाइड में रहते हैं तो वहाँ पे जा कर के दोस्तों आप इन चीज़ों को आप चेंज नहीं कर सकते हैं, एडिट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये डिज़ाइन कैसे बनेगा, कैसे क्या होगा, ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गया। देन दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, नीचे वाली स्लाइड में जाएंगे और यहाँ पे दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, कंटेंट जो है बनाने के लिए, यानी कि वन लाइनर जी के बनाने के लिए यहाँ पे अब हमें क्या करना होगा, थोड़ी बहुत जो है चीज़ें डिजाइन करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे हम चीज़ों को कैसे डिजाइन करेंगे, होम टैब में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों ये जो राउंडेड रेक्टेंगल शेप है इसे सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है कुछ इस तरह का एक जो है शेप ड्रॉ कर लेंगे कुछ इस तरह से, ताकि हम इसमें जो है क्वेश्चन लिख सकें। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये जो येलो डॉट दिख रहा है इसे पकड़ के थोड़ा सा इस तरफ सरका लेंगे, कुछ इस तरह से ये हो जाएगा।
ठीक है, तो ये हमारा कुछ इस तरह से हो गया। और ये कितना बड़ा या छोटा रखना है आप अपने हिसाब से देख लेंगे, ठीक है, इस तरह से कर लेंगे। और देन दोस्तों हम लोग से फिल में जाएंगे और इसमें दोस्तों आपको जो भी कलर फिल करवाना होगा आप अपने हिसाब से इसमें कलर फिल करवा लेंगे। और देन दोस्तों शेप आउटलाइन में जाकर के नो आउटलाइन कर देंगे, ठीक है। और देन दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, आ, इसे सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल डी से इसका एक डुप्लीकेट बना करके नीचे रख लेते हैं। देखिए ये हमने एक शेप ऐसा बनाया और इसी का एक डुप्लीकेट बनाया, बस एक बड़ा रखा है और एक छोटा रखा है, ठीक है, इस तरह से कर लेंगे। और देन दोस्तों एक दूसरे के ऊपर रख देंगे और इस तरह से कर लेंगे। और देन दोस्तों हम टैब में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों एक सर्कल शेप सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है एक छोटा सा सर्कल शेप ड्रॉ कर लेंगे और इसे दोस्तों बिल्कुल जो है बीच में रख लेंगे। और फिर दोस्तों इस छोटे वाले शेप को, इस सर्कल शेप को सेलेक्ट करेंगे और इस शेप को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद दोस्तों शेप फॉर्मेट में रहते हुए मर्ज शेप में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों इसे कर देंगे, तो यहाँ से कर देंगे फ्रेगमेंट, ठीक है। तो ये दोस्तों हमारा जो है इस तरह से डिजाइन बन जाएगा, यानी कि ये चीज़ें हमारा जो है कट जाएगा। तो इस तरह से ये चीज़ें हमें कर लेनी है। और उसके बाद दोस्तों आप इसका कलर जो भी रखना चाहें, जैसा भी रखना चाहें आप इस तरह से रख लेंगे। शेप आउटलाइन में जा कर के नो आउटलाइन कर देंगे, ठीक है। तो ये डिज़ाइन दोस्तों आपको इस तरह से मिल जाएगा। फिर दोस्तों इसे सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल जी से इसका ग्रुप बना लेंगे और देन दोस्तों अलाइन में जा कर के यहाँ से सेंटर कर लेंगे। फिर दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे और इसे ग्रुप बनाया है, अब इसे हम लोग यहाँ से अनग्रुप कर लेंगे तो कुछ इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। और अब दोस्तों हमें क्या करना है, इन दोनों में जो है टेक्स्ट बॉक्स ऐड करना है। उसके लिए हम लोग स्लाइड मास्टर में रहते हुए इंसर्ट प्लेस होल्डर में जाएंगे, यहाँ से टेक्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे दोस्तों हम लोग टेक्स्ट बॉक्स ड्रॉ कर लेंगे कुछ इस तरह से। और यहाँ पे बीच में क्लिक करेंगे, कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करेंगे, इसे डिलीट कर देंगे और यहाँ पे दोस्तों लिख देंगे टाइप योर क्वेश्चन हियर। ये कर दिया। उसके बाद दोस्तों इसे सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद दोस्तों होम टैब में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों अपनी पसंद का फॉन्ट इसमें अप्लाई कर देंगे। यहाँ पे दोस्तों छोटा सा डॉट अप्लाई हो गया है तो दोस्तों यहाँ से हम लोग बुलेट्स में जाएंगे, नन कर देंगे और ये ऊपर जा रहा है तो दोस्तों अलाइन टेक्स्ट में जाकर के इसे मिडिल कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों बस ये हमारा हो जाएगा। और देन दोस्तों आप फॉन्ट का कलर जो भी रखना चाहें, जैसा भी रखना चाहें, आप यहाँ से फॉन्ट कलर चेंज कर सकते हैं, तो यह आपका हो जाएगा, ठीक है। फिर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इस टेक्स्ट बॉक्स को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, इस टेक्स्ट बॉक्स को सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल डी से इसका डुप्लीकेट बनाएंगे। उसके बाद दोस्तों इसे पकड़ के और उसके बाद दोस्तों ये जो हमारा टेक्स्ट बॉक्स डुप्लीकेट बना है इसे थोड़ा सा नीचे लेकर के आएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ से फॉन्ट कलर में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों फॉन्ट कलर थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं कुछ इस तरह से। और यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिख देंगे टाइप योर आंसर हियर, ठीक है। और देन दोस्तों इसका साइज छोटा कर लेंगे कुछ इस तरह से और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इसे रख देंगे, तो इस तरह से दोस्तों ये सारी चीज़ें हो जाएगी और उसके बाद दोस्तों इन सभी को एक साथ सेलेक्ट करेंगे, सिर्फ फॉर्मेट में जाएंगे और यहाँ से अलाइन में जाएंगे और यहाँ से कर देंगे इसे मिडिल, ठीक है। तो दोस्तों ये हमारा जो है क्वेश्चन टाइप करने के लिए और आंसर टाइप करने के लिए टेक्स्ट बॉक्स बन गए हैं। अब दोस्तों ये हमारा जो है डिजाइन वगैरह सब कुछ कंप्लीट हो चुका है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, इसमें इसमें एनिमेशन लगा देना है और जैसे दोस्तों आप एनिमेशन लगाएंगे तो दोस्तों आपका जो है बाकी काम हो जाएगा, ठीक है। तो एनिमेशन कैसे लगाएंगे, तो दोस्तों एनिमेशन लगाने के लिए आपको क्या करना है, इस तरह से ये जो आपका सवाल वाला शेप है इसे और ये टेक्स्ट बॉक्स है इसे, ठीक है, इन दोनों को आपको एक साथ सेलेक्ट कर लेना है। और देन दोस्तों एनिमेशन टैब में जाएंगे। एनिमेशन टैब में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे ड्रॉप डाउन में जाएंगे और ड्रॉप डाउन में जाने के बाद उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा मोर एंट्रेंस इफेक्ट, आपको इसमें आ जाना है। और उसके बाद दोस्तों आपको इसमें एक एनिमेशन लगा देना है पिक इन, ठीक है, पिक इन एनिमेशन लगा देना है। और देन दोस्तों आप कर देंगे ओके। और उसके बाद दोस्तों आप इफेक्ट में जाएंगे। इफेक्ट में जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से कर देना है फ्रॉम लेफ्ट। तो इस तरह से ये आता हुआ दिखेगा, ठीक है। तो आपको जैसा करना होगा, जिधर से करना होगा, आप इस तरह से कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, स्टार्ट आफ्टर प्रीवियस कर देना है, ठीक है। यहाँ पे आपको आफ्टर प्रीवियस कर लेना है। उसके बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, इन दोनों को एक साथ सेलेक्ट करना है, ठीक है। ग्रीन शेप और टाइप योर आंसर हियर, इन दोनों को एक साथ सेलेक्ट कर लेना है। और देन दोस्तों आपको क्या करना है, सेम उसी तरह से यहाँ पे क्लिक कर लेना है। और उसके बाद यहाँ पे ये जो ग्रीन वाला एनिमेशन आपको दिख रहा है मोर एंट्रेंस इफेक्ट, आपको इसमें आ जाना है। और यहाँ पे दोस्तों आपको पिक इन एनिमेशन इसमें अप्लाई कर देना है। और देन दोस्तों आपको ओके कर देना है और इफेक्ट में जाएंगे और यहाँ से कर देंगे फ्रॉम लेफ्ट। तो इस तरह से दोस्तों ये जो है इससे ये बाहर निकलता हुआ दिखेगा। और यहाँ पे दोस्तों आपको क्या कर देना है, यहाँ पे कर देना है आपको ऑन क्लिक, ठीक है। और ये जो टेक्स्ट बॉक्स है इसे आपको सेलेक्ट करना है और इसमें दोस्तों आपको कर देना है आफ्टर प्रीवियस, ठीक है। चलिए यहाँ पे एनिमेशन पेन ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये सारे एनिमेशन आपको दिख जाएंगे और देन दोस्तों आप यहाँ पे प्ले करके देख सकते हैं, ये कुछ इस तरह से आएगा, फिर इस तरह से आएगा। तो ये आपका जो है एक क्वेश्चन के लिए ये आपका बन गया है। अब आपको क्या करना है, यहाँ से इन दोनों को एक साथ सेलेक्ट करना है और कंट्रोल डी से इसका डुप्लीकेट बना लेना है। और देन दोस्तों आप इसे इसके नीचे रख देंगे तो ये कुछ इस तरह से हो जाएगा। फिर दोस्तों कंट्रोल डी से इसका एक डुप्लीकेट बना लेंगे। अब दोस्तों मैं क्या करूँगा, स्लाइड मास्टर में जाऊंगा और देन दोस्तों मैं यहाँ से कर दूंगा क्लोज मास्टर व्यू। तो दोस्तों इस तरह से ये हमारा जो है टेम्पलेट बन जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों मैंने पूरी वीडियो में ये सारी चीज़ें बता दिया है कि आप टेम्पलेट कैसे बना सकते हैं। अगर आप इसे खुद से बनाना चाहते हैं तो दोस्तों आप पूरी वीडियो को ध्यान से देखिए।
और उसके बाद दोस्तों आप इसे बनाने का प्रयास कीजिए तो दोस्तों आपसे जो है अच्छे से बन जाएगा। अगर आप इसे नहीं बना सकते हैं, अगर आपके पास समय का अभाव है, आपके पास इतना टाइम नहीं है कि पूरी वीडियो को देखें फिर चीज़ों को समझें और इसे बनाएं, अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते हैं तो दोस्तों मैंने इस टेम्पलेट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो दोस्तों आप लिंक पे क्लिक करके इस पावर पॉइंट टेम्पलेट को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों जब ये टेम्पलेट डाउनलोड हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले तो इस टेम्पलेट को अपने लैपटॉप या पीसी में ओपन करना है और देन दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से रीसेट कर लेना है। तो ये कुछ इस तरह से आपको बना बनाया हुआ मिल जाएगा। देन दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से डिजाइन टैब के ऊपर क्लिक करना है। डिजाइन टैब के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे ड्रॉप डाउन पे क्लिक करना है। ड्रॉप डाउन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा सेव करंट थीम, आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। और उसके बाद दोस्तों आप इसे जिस भी नाम से सेव करना चाहते हैं उस नाम से दोस्तों आप इसे सेव कर सकते हैं। तो दोस्तों ठीक है, थीम जीके के नाम से दोस्तों मैं इसे सेव कर लेता हूँ। तो ये दोस्तों हमारा जो है पावर पॉइंट कंप्लीट हो गया है, इसे हमने सेव भी कर लिया है, ठीक है। तो ये सेव हो गया। अब इसे दोस्तों मैं कर लेता हूँ क्लोज, ठीक है। तो ये दोस्तों हमारा जो है टेम्पलेट बन चुका है और हमारे पावर पॉइंट सॉफ्टवेयर में सेव हो गया है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आपको जो है एक बार करना पड़ेगा। और एक बार दोस्तों अगर आपने इस तरह से कर लिया उसके बाद दोस्तों आपके लिए जो है वन लाइनर जी के वीडियो बनाना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप इसे सेव कर लेंगे। सेव करने के बाद अब आपको क्या करना है, अपने लैपटॉप या पीसी में एम एस पावर पॉइंट एप्लीकेशन को ओपन करना है कुछ इस तरह से। और देन दोस्तों यहाँ से ब्लैंक प्रेजेंटेशन ले लेना है। और देन दोस्तों आप क्या करेंगे, यहाँ से डिजाइन टैब के ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे वो थीम आपको दिख जाएंगे। यहाँ पे दोस्तों मैं क्लिक करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों हमने जो है बहुत सारे थीम सेव करके रखे हैं, जैसे कि ये अभी हमने जीके थीम नाम से सेव किया है तो इसे मैं सेलेक्ट कर लूँगा तो ये कुछ इस तरह से आ जाएगा। फिर दोस्तों यहाँ से मैं होम टैब में जाऊँगा। अच्छा, यहाँ पे देखिए ये चीज़ें तो डिजाइन क्या हुआ आ गया है, लेकिन यहाँ पे हमने जो क्वेश्चन आंसर ये सारी चीज़ें लिखने के लिए हमने जो चीज़ें बनाई थी वो यहाँ पे नहीं दिख रहा है। तो दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, लेआउट में जाएंगे और यहाँ पे दोस्तों क्लिक करके ये लेआउट ले लेंगे। अब हमें क्या करना है, इसमें क्वेश्चन टाइप करना है, इसमें हमें आंसर टाइप करना है, फिर क्वेश्चन टाइप करना है, फिर आंसर टाइप करना है, ठीक है। तो इसमें दोस्तों बस आपको क्या करना है, टाइप करना है, या आप चाहें तो कहीं से कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें कॉपी पेस्ट करने के बाद अब हमें क्या करना है, रिसेट बटन पे क्लिक कर देना है। तो ये सारी चीज़ें ऑटोमेटिक फॉर्मेटिंग हो जाएगी। फिर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इन सभी को एक साथ सेलेक्ट करना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सेंटर का ऑप्शन मिलेगा, आपको सेंटर पे क्लिक कर देना है। तो ये इस तरह से आ जाएगा।
यहाँ पे यहाँ पे एक स्लाइड तो हमारा बन गया है। अब दोस्तों हमें दूसरा स्लाइड बनाना है, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे न्यू स्लाइड में जाएंगे और यहाँ से फिर से ये स्लाइड ले लेंगे। तो इसमें वही सारी चीज़ें इसमें आपको कॉपी पेस्ट कर लेनी है। तो पहले तो हेडलाइन या टॉपिक यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, ठीक है, और फिर मैं इसे रिसेट कर लेता हूँ। तो ये हो गया हमारा। अब दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ से अपना जो है आ, सवाल सेलेक्ट करना है, कॉपी करना है और यहाँ पे सवाल को पेस्ट कर देना है। फिर यहाँ क्लिक करेंगे और देन दोस्तों यहाँ से आंसर को सेलेक्ट करके कॉपी करेंगे, पीपीटी में जाएंगे, इसे पेस्ट कर देंगे, ठीक है। और अल्ट टैब प्रेस करके दोस्तों आप जो है पीपीटी में और वेबसाइट पे आ सकते, ठीक है। तो यहाँ से दोस्तों मैं दूसरा सवाल सेलेक्ट करता हूँ, कॉपी करता हूँ और यहाँ पे मैं दूसरा सवाल पेस्ट कर दूँगा। फिर यहाँ मैं क्लिक करूँगा और फिर दोस्तों यहाँ से मैं उसके बाद दोस्तों आंसर को सेलेक्ट करके कॉपी करूँगा और फिर यहाँ पे मैं आंसर को पेस्ट कर दूँगा। फिर से सवाल को सेलेक्ट करके कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा और फिर से दोस्तों यहाँ पे मैं आंसर को सेलेक्ट करूँगा, कॉपी करूँगा और यहाँ से पीपीटी में जाकर के इसे कर दूँगा पेस्ट। तो इस तरह से दोस्तों इसमें पहले आपको कॉपी पेस्ट कर लेना है और देन दोस्तों आपको यहाँ पे रिसेट कर देना है। तो इस तरह से ये हो जाएगा। और फिर दोस्तों इन सभी को एक साथ सेलेक्ट करके अगर आप इसे सेंटर में रखना चाहें तो दोस्तों आप यहाँ पे सेंटर पे क्लिक करके इसे सेंटर में इस तरह से रख सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों मैंने जो है दो स्लाइड बनाई है। आपको जितना पढ़ाना होगा उतना स्लाइड दोस्तों आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। और फिर जैसे दोस्तों मैंने आपको कॉपी पेस्ट करना बताया, इस तरह से ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको जो है इसका फाइनल आउटपुट बताता हूँ, यानी कि इस टेम्पलेट को यूज करके अगर हम वीडियो बनाएंगे तो ये हमारा वीडियो कैसा बनेगा, आइए दोस्तों देख लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं स्लाइड शो पे क्लिक करता हूँ और फ्रॉम बिगनिंग पे क्लिक करके यहाँ से पढ़ाना स्टार्ट करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं इस तरह से ये हमारा सवाल आ जाएगा। फिर इसे हम लोग पढ़ेंगे, एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। और देन दोस्तों अगर आपको इसका आंसर शो कराना होगा तो दोस्तों आप जैसे ही एंटर की प्रेस करेंगे तो इसका आंसर कुछ इस तरह से शो हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप इसके बारे में और कुछ लिखना चाहें, कुछ और समझाना चाहें, कुछ और एक्सप्लेन करना चाहते हैं तो दोस्तों आप कंट्रोल के साथ पी प्रेस करेंगे तो आपका माउस जो है पेन बन जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप ग्राफिक पेन टैबलेट की मदद से लिख लिख करके जो भी चीज़ें लिखना चाहें, जो भी चीज़ें आप समझाना चाहें, वो सारी चीज़ें दोस्तों आप यहाँ पे जो है लिख लिख करके समझा सकते हैं। अगर आपको इसे इरेज करना है तो ई प्रेस कर देंगे तो सारी चीज़ें इरेज हो जाएगी। फिर दोस्तों आप जैसे एंटर की प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ये दूसरा सवाल आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप इसे पढ़ेंगे, एक्सप्लेन करेंगे और फिर दोस्तों आप इसका आंसर शो कराना चाहते हैं तो आप जैसे एंटर की प्रेस करेंगे तो इसका आंसर यहाँ पे शो हो जाएगा, ठीक ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है वन लाइनर जीके के लिए कुछ इस तरह की वीडियो बना सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पे ये सवाल आता जाएगा और यहाँ पे ये आंसर आते जाएंगे, इसे आप पढ़ते जाएंगे, एक्सप्लेन करते जाएंगे और इस तरह से दोस्तों आपका ये जो है वीडियो चलता रहेगा। और इस तरह से दोस्तों आप जो है वन लाइनर जी के वीडियो बहुत ही आसानी से, बहुत ही अच्छा सा प्यारा सा लुक में बना सकते हैं। इस टेम्पलेट को यूज करके दोस्तों ऐसा नहीं कि आप वन लाइनर जी के वीडियो ही बना सकते हैं, आप चाहें तो दोस्तों इंग्लिश भी पढ़ा सकते हैं। आप देखिए ये हमने ये बना लिया जीके की स्लाइड। अब हमें दोस्तों मान लीजिए कि इंग्लिश सेंटेंसेस पढ़ाना है तो हम लोग क्या करेंगे, न्यू स्लाइड में जाएंगे और यहाँ से सेंटेंसेस वाली स्लाइड ले लेंगे, तो कुछ इस तरह से हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप इसमें जो है इंग्लिश पढ़ाने के लिए इस तरह से चीज़ों को लिख सकते हैं और आप इस स्लाइड की मदद से दोस्तों आप जो है इंग्लिश बोले जाने वाले सेंटेंसेस भी आप जो है पढ़ा सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पे इंग्लिश आएगा, फिर इसका हिंदी आएगा। तो इस तरह से दोस्तों अगर आप इंग्लिश स्पोकन की क्लास चलाते हैं तो दोस्तों इस टेम्पलेट का यूज करके आप इंग्लिश स्पोकन वाली वीडियो भी बना सकते हैं। आई होप दोस्तों कि आज की इस वीडियो में मैंने आपको जो भी चीज़ें बताया है, सिखाया है, समझाया है, आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो, ये ट्यूटोरियल पसंद आए तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर इस छोटे भाई का मनोबल बढ़ाएं। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं।